हेलो फ्रेंड्स, तो Star Education यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो एक शानदार Reasoning का टॉपिक है जिसके अंदर दिशा ज्ञात करनी है। दोस्तों ये जो दिशा के प्रश्न है, मैं आपको जीरो से लेकर जो मैं आठ क्वेश्चंस कराऊंगा, अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चंस हैं, एक अलग प्रकार का, इन आठों क्वेश्चन हैं, आठों ही अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चन हैं और अलग-अलग ट्रिक के साथ मैं आपको बताने वाला। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। अगर दोस्तों इन आठ प्रश्नों में आपको एक भी प्रश्न समझ में नहीं आया तो आप जल्दी से चौरानवे इकसठ जीरो इकतालीस थ्री सिक्स थ्री पे जाकर व्हाट्सएप कर लीजिए और इस व्हाट्सएप को अपने ग्रुप में जोड़ लीजिए, जो आपको डेली वीडियो आपको व्हाट्सएप पे भी मिलता रहे। अगर आपको वीडियो व्हाट्सएप पे भी मिलता रहे, कोई प्रश्न स्क्रीनशॉट भेजिए और स्क्रीनशॉट के माध्यम से कि सर ये समझ में नहीं आया, मुझे समझाइए, तो मैं वापस समझाऊंगा दोस्तों। तो मैंने ये व्हाट्सएप नंबर इसीलिए है, जो मैं वीडियो के अंदर प्रश्न करवा रहा हूँ, समझ में ना आए तो मुझे जल्दी से कमेंट्स करेंगे व्हाट्सएप के जरिए। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। आठ क्वेश्चंस करूंगा मैं दिशा से संबंधित सभी अलग-अलग प्रकार के, और नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे जो परीक्षा के अंदर पूछे गए दिशा संबंधित हैं वो प्रश्न करेंगे। चलिए शुरू करते हैं पहला प्रश्न। दोस्तों यहाँ पर पहला प्रश्न क्या दे रहा है कि विजय उत्तर दिशा में जा रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले जहाँ से शुरू होता है प्रश्न के साथ साथ में भी आप पढ़ना शुरू कर लीजिए। देखिए विजय उत्तर दिशा में चल रहा है तो विजय की स्थिति उत्तर दिशा में जा रहा है। उसके बाद में वो दाएं और मुड़ता है तो दाएं इसका इधर हो जाएगा, दाएं और मुड़ा। फिर वह दाएं मुड़ा तो इसका दायां नीचे की ओर हो जाएगा। उसके बाद में फिर बायां मुड़ा तो बायां किस दिशा में मुड़े, इस दिशा में मुड़ेगा। फिर वो बाएं और मुड़ा तो बायां किस दिशा में, उत्तर की दिशा में। आप बताओ विजय किस दिशा की दिशा में जा दिशा में जा रहा, तो ये विजय की कौन सी दिशा है दोस्तों, उत्तर दिशा। कौन सी दिशा है, उत्तर दिशा है। प्रश्न पढ़ते पढ़ते आप सॉल्यूशन करेंगे तो आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। क्लियर है, समझ में नहीं आएगा तो स्क्रीनशॉट लीजिए और व्हाट्सएप कीजिए। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दो नंबर क्वेश्चन देखेंगे। शंकर अपने विद्यालय से चार किलोमीटर सीधा गया। तो दोस्तों कोई दिशा ना दे, कोई आपको दिशा ना दे तो हमेशा ध्यान रखा दिशा आपको पूरब ही मान के चलनी है कि मेरी दिशा कौन सी, पूरब। कितनी चली, चार किलोमीटर। उसके बाद में दाएं मुड़ा। तो दोस्तों अगर आप पूरब दिशा में जा रहे हैं तो आपका दायां नीचे की ओर होगा। कितना होगा, पूछा कितना, तीन किलोमीटर, तो ये तीन किलोमीटर गया। पुनः वह अपने घर पहुंचने के लिए दाएं मुड़ा। अब पुनः दाएं मुड़ा तो दाएं इसका किस तरफ होगा, इस तरफ होगा। और कितना चला, दो किलोमीटर, ये दो किलोमीटर चला। यदि अब उसका घर विद्यालय के दक्षिण पूर्वी दिशा में है तो दोस्तों यहाँ पर देखिए घर के, तो ये देखिए आपका विद्यालय है, ये आपका शुरुआत हुई, यहाँ से शुरू हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ से शुरू हुआ है, ये आपका घर है, तो घर के सामने ये विद्यालय इस तरफ है। तो ये देखिए दक्षिण ये है और पूर्व में स्थित है। तो बताइए शंकर ने विद्यालय के किस दिशा में चलना प्रारंभ किया? तो दोस्तों यहाँ पर प्रारंभ है तो वो शुरुआत में अपने घर से किस दिशा में शुरू किया? पूरब की ओर जाना शुरू किया। किस दिशा की ओर? पूरब की ओर चला गया। तो इसका राइट आंसर क्या है? पूरब आपका राइट आंसर, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। क्लियर है? समझ में उसके बावजूद नहीं आएगा, व्हाट्सएप नंबर दे रखे हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं, बिल्कुल पूरी बेझिझक होकर आपसे बात होगी। कांटेक्ट नहीं होता है तो आप मुझे व्हाट्सएप कीजिए, जैसे ही व्हाट्सएप ऑन होगा तो आपको रिजल्ट आपको बता दिया जाएगा कि इस प्रश्न का उत्तर यह है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, यदि दक्षिण पश्चिम को उत्तर कहते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे, ये देखिए अच्छी तरीके से समझ लेना है। देखिए यहाँ पर दक्षिण और पश्चिम, देखिए यहाँ पर देखिए दक्षिण और पश्चिम, दक्षिण पश्चिम के साथ में उत्तर ले रहा, अगला ले रहा है। अब पूछा गया उत्तर पूर्व, तो ये जो आपका देखिए वापस यहाँ पर देखेंगे, यहाँ देखेंगे ये आपका उत्तर, उत्तर से ले रहा पूरब, तो यहाँ पर देखिए सीधा जा रहा है, तो यहाँ पर वापस क्या आएगा? दक्षिण। कहाँ आएगा? दक्षिण। पूछने का भी जरूरत नहीं है, क्योंकि देखिए पहला यहाँ देखिए दक्षिण से पूछा पश्चिम, पश्चिम से पूछा उत्तर, तो ये देखिए पश्चिम। अब वापस पूरब से उत्तर, उत्तर से पूरब, पूरब से पश्चिम। अगर सवाल यहाँ से थोड़ा चेंज करता कि यहाँ पर उत्तर पूरब और दक्षिण, तो पूरब और दक्षिण होगा तो अगला पश्चिम हो जाता। क्लियर है ना? कंटिन्यू हम चल रहे हैं, तो इसका राइट आंसर समझ में आ गया। तीन नंबर प्रश्न, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? दक्षिण आपका राइट आंसर है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है कि सूर्य उदय के समय अजय और दयाल एक दूसरे आमने सामने बातचीत कर रहे थे। तो दोस्तों ये आपका अजय है और ये आपका दयाल है, दोनों आमने सामने बातें कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? आमने सामने दोनों बातें कर रहे हैं। तो थोड़ा ध्यान में रखना, जैसे जैसे प्रश्न कहे वैसे वैसे आप चलेंगे तो आपका हो जाएगा। तो ये इससे बात कर रहा है और ये भी इससे क्या कर रहा है, बातें आपस में दोनों का मुँह क्या हुआ। तो चलिए मैं आपको थोड़े तीर बना के बता देता हूँ। चलिए एक बार मैं डिलीट करता हूँ। ये आपका अजय है, ये आपका दयाल है, ये इस दिशा में बात कर रहा है और ये भी इस दिशा में बात कर रहा है, दोनों के मुंह इस दिशा की ओर है। बातचीत के समय दयाल की परछाई, दोस्तों दयाल की परछाई अजय के दाएं हाथ के, अजय कौन है? तो दोस्तों अजय आपका ये रहा, अजय आपका ये रहा, अजय ये रहा, और अजय की दाईं तरफ, ये दाईं तरफ, देखिए दाईं तरफ दयाल की परछाई अजय के दाईं तरफ। तो दोस्तों ये जो हाथ है और ये हाथ है, अब ये मेरा उत्तर की ओर मुँह किस दिशा की ओर है, मैं दयाल का मुँह उत्तर की दिशा है और अजय का भी मेरा दक्षिण दिशा में है। तो अब मैं जैसे सूर्य यहाँ पर उगा, सूर्य परछाई इधर पड़ेगी, तो ये दयाल है, दयाल का ये दायां हाथ है और यह बायां हाथ है, क्या है बायां। अब पूछा गया है कि बातचीत के समय दयाल, ये दयाल की परछाई अजय, तो ये दयाल है तो ये इनका क्या दायां हो गया। तो आप यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इनका हाथ दायां ये है और बायां ये है, और इसका दायां ये है और ये बायां ये। अब इसकी छाया इधर पड़ी तो ये हो गया। अब पूछा क्या गया है, अजय के दाएं हाथ, अजय के दाएं हाथ पड़ती है, तो बताए दयाल किस दिशा की ओर है। तो डी का मतलब दयाल, दयाल का मुंह किस दिशा की ओर है, उत्तर की ओर है। किस दिशा की ओर है, उत्तर आपका राइट आंसर है। देखिए वापिस देखेंगे, ये इसका मुंह इस दिशा में, इसका मुंह इस दिशा में, सूर्य उग रहा है तो ये इनका दायां है, तो ये भी इनका दायां है, ये इनका बायां है, ये इनका बायां है। अब पूछा किया गया है तो दोस्तों पूछा गया बातचीत करते समय दयाल की परछाई अजय के ये दाएं हाथ है तो दाएं हाथ की ओर पड़ेगी क्योंकि सूर्य पूरब की ओर उग रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर। अगर अगर पूछते कि अजय का मुंह, तो अजय का मुंह दक्षिण की ओर हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों अगला जो पांच नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, विनोद उत्तर की ओर चला। तो चलिए विनोद उत्तर की ओर चला, दस मीटर चला, उसके बाद में दाएं मुड़ गया और तीस चला, तो ये दाएं मुड़ा और तीस चला, उसके बाद में अंत में वो फिर दाएं मुड़ा। देखिए बाएं मुड़ा, यहाँ पर भी बायां, दोनों बाएं बाएं लिखा है। क्या लिखा वापस देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समझ में आना बहुत ही जरूरी है। देखिए उत्तर की ओर चला दस मीटर, बायां मुड़ा तीस चला, अंत में फिर बायां मुड़ा। तो यहाँ पर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। दस चला, अब यहाँ इसका क्या है दायां और ये इसका बायां, तो ये बायां चला, बायां चला, तीस चला। अब ये इसका दायां है, फिर इसका बायां, तो यहाँ पर देखिए बायां चला, कितना चला, पचास चला। पूछा क्या है, पूछा गया है कि विनोद ने दूरी तय कितने की, अंत में बाएं मुड़ा। तो दोस्तों विनोद ने इसकी जो दूरी की, पहले यहाँ पर चला तीस, फिर दस चला और फिर यहाँ पर बीस चला। अब देखेंगे दोस्तों बीस दस तीस, तीस और तीस और पचास, देखेंगे विनोद ने थोड़ा ये प्रश्न थोड़ा मिस्टेक है, थोड़ा यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। देखिए यहाँ पर देखिए उत्तर की ओर दस चला, पुनः दाएं मुड़ा, दायां तीस चला, फिर उसके बाद में बीस चला, बीस। अब बताओ तो बताओ, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो बताओ, तो बताओ कितनी दूरी तय की, तो दस और चालीस पचास साठ, साठ की कितनी की, साठ, साठ की कितनी, साठ, साठ। क्लियर है? तो सभी को जोड़ना है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर ये प्रश्न समझ में नहीं आया तो मुझे व्हाट्सएप कर लीजिए, मैं व्हाट्सएप के माध्यम से आपको बता दूंगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देखेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर आप देखेंगे क्या बोल रहा है, कृष्ण उत्तर की दिशा में चला। तो दोस्तों कृष्ण कृष्ण उत्तर की दिशा में चला दस मीटर, उसके बाद में बाएं मुड़ा, तो यहाँ पर देखेंगे बायां, तो यह इसका बायां है, कितना चला, तीस किलोमीटर चला। अंत में फिर वो पचास चला, तो चलिए यहाँ पर पचास ले लेते हैं, पचास। अब पूछा गया कि अब कृष्ण प्रारंभ से किस दिशा की ओर, तो दोस्तों तीस है तो तीस ये भी तीस है, ये तीस है तो तीस ये भी है, ये आपकी तीस है तो तीस ये भी है। अब ये दस तो ये दस, पीछे कितनी बची यहाँ पर चालीस। तो इसमें क्या करना है, अब ये जो आपका है ज्ञात करना। अब इसमें क्या करना, अब ये दूरी तय करनी, तो इसका स्कोर, इसका स्कोर, तीन का स्कोर आप ले लीजिए नौ, चार का स्कोर ले लीजिए सोलह, इनको जोड़ लीजिए पच्चीस, पच्चीस का स्कोर कितना हो रहा पाँच, तो आपका पचास मीटर। कितना मीटर है, पचास मीटर। तो ये आपका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। ये सेवन नंबर क्वेश्चन आपको देखना है। महेश दस किलोमीटर उत्तर की ओर जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करता हूँ, महेश है, महेश उत्तर की ओर चलता है, कितना चलता है, दस किलोमीटर चलता है। फिर वहाँ से छः किलोमीटर दक्षिण की ओर जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कितना चलता है, दस किलोमीटर चलता है, और फिर वहीं से दक्षिण की ओर कितना चलता है, छः किलोमीटर, तो वापस छः किलोमीटर आ जाता है। फिर पूरब के अंदर तीन किलोमीटर, तो यहाँ पूरब के अंदर तीन किलोमीटर चला जाता है। दोस्तों ये जो पूरी लंबाई है आपकी दस है, दस में से छः गई, पीछे कितनी बची, चार बची। कितनी बची, चार। चार और छः दस हो रही, पूरब की ओर तीन किलोमीटर गया। तो प्रारंभ से किस दिशा की ओर है, किस, अब देखिए प्रारंभ ये है तो यहाँ से हम करेंगे तो सबसे पहले आपकी ये दिशा कौन सी है, तो दोस्तों इसके अंदर दिशा की बात करते हैं तो इसे उत्तर, ये उत्तर है और ये पूरब, तो सबसे पहले ये है उत्तर पूरब दिशा की ओर है, तो ये ऑप्शन कट गए। अब दोनों में से एक आ रहा है। अब दोस्तों ये मैंने आपको बता दिया तो उत्तर पूरब आएगा। अब वापस देखेंगे तो ये कितना महेश दस किलोमीटर चला, फिर यहाँ से फिर दक्षिण की ओर क्या पूछा कि दक्षिण की ओर, यहीं से दक्षिण की ओर वापस कितना आया आपका, छः आया, तो छः ये आया और छः ये चार, तो कुल कितने हो गए, दस हो गए। अब फिर यहाँ से देखेंगे ये पूरब की ओर चला, कितना चला, तीन किलोमीटर। अब ये ये आपको ज्ञात करनी लंबाई, तो देखेंगे आपको लंब ज्ञात करना है कर्ण, तो सीधा देखिए चार का स्कोर कितना हो रहा है सोलह और तीन का स्कोर कितना हो रहा है नौ, इन दोनों को जोड़ेंगे तो पच्चीस, ये पच्चीस किसका स्कोर है, पाँच का, तो ऑप्शन नंबर आपका एक राइट आंसर है। तो ये आपको ध्यान में ज्ञात करनी है, जो इसे कर्ण बोलते हैं, कर्ण आपको ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना, कर्ण। क्या ज्ञात करना, कर्ण। कर्ण, कर्ण का मतलब होता है कर्ण स्कोर बराबर लंब स्कोर प्लस आधार स्कोर। चलिए आज का अंतिम प्रश्न आठ नंबर देखते हैं। देखिए आठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सुधा विश्वविद्यालय जाती है, वो अपने घर से, देखिए वो अपने घर जो पूरब दिशा में है, क्या है, पूरब दिशा में, तो यहाँ पर देखिए जो मैं दिशा बना देता हूँ ये दिशा। अब इसका घर किस दिशा की ओर है, पूरब दिशा की ओर है। पूरब, जो पूरब दिशा में से चलना प्रारंभ किया, एक चौराहा आता है, तो पूरब दिशा की ओर घर से चलना प्रारंभ किया और ये अपने घर से चलना प्रारंभ किया और यहाँ पर एक चौराहा है। उसके बाद बाएं तरफ सड़क माल तक पहुंचती है। तो दोस्तों इसका बायां तरफ किस दिशा में, ये नक्शे की ओर है, यहाँ पे क्या हो गया, माल। उसके ठीक सामने रेलवे, देखिए उस, देखिए एवं ठीक सामने रेलवे स्टेशन, तो यहाँ पर ठीक सामने क्या है, घर के ठीक सामने क्या है, रेलवे स्टेशन। क्या रेलवे स्टेशन। विश्वविद्यालय किस दिशा की ओर, तो विश्वविद्यालय कौन सी दिशा की ओर है, ये विश्वविद्यालय बचा, तो विश्वविद्यालय की दिशा कौन सी, उत्तर दिशा। कौन सी दिशा, उत्तर दिशा आपका राइट आंसर। वापिस देख लीजिए एक बार, ये देखिए चौराया है, पूछा एक चौराया है, ये अपने घर है, घर पूरब, जो पूरब दिशा में ये आपका घर है। और देखिए उसके घर की ओर निकलती बाएं ओर चलती तो ये मॉल आ गया, और उसके ठीक सामने एवं ठीक इसके घर के सामने क्या है, रेलवे स्टेशन। तो ये कौन सा बच्चा, विश्वविद्यालय आपका उत्तर दिशा में। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मैं जरूर बताएं, वीडियो अच्छा लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में देते रहें। जय हिंद दोस्तों, नए वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।